मेरा बच्पन जवानी गाउं घर सब कुछ उन्हें बताता हूं मा आजकल अमीरों के बच्चों को गरीबी के ख्वाप दिखाता हूं नमस्कार दोस्तों मसंजीत सबसे अमीर और सबसे खुष हाल अगर कोई जीवन होता है इनसान की लाइफ में हमारी लाइफ में वो होता है बच्पन तो बच्पन में हम क्या क्या करते थे कुछ लिखने की कोशिस की है अगर आपको वो बच्पन याद आए बच्पन की घटना याद आएं तो प्लीज आप कमेंट करके जरूर बताईएगा कि मेरा बच्पन जवानी क्योंकि आजकल के जो बच्चे हैं वो उस बच्पन को नहीं जी पाई जो हमने जीया है तो उन बच्चों को आप ये बच्पन बता रहे हो कि मेरा बच्पन जवानी गाओं घर सब कुछ उने बताता हूं मा आजकल अमीरों के बच्चों को गरीबी के ख्वाब दिखाता हूं बताता हूं बैठा के बच्पन में जब सबसे अमीर होता था अपने घर के आसपास बहुत सारी सबजियां बोता था साइकल का टायर हाथ में डंडा मानो हिमाल्य चड़ता था भरी दोपैर में मेरा नंगा बदन जालिम सूरज से लड़ता था माचिस के तास गारा के घर कितने खेल खेलता था पकड़ के पूछ दस-दस भैसों को जोड में पिलता था नहाता था बेखोफ नदी नहर में न मोत का डर था आसमान चत थी मेरी और बहुत बड़ा घर था फटे कपड़ों में भी इज़त सलामत रहती है ऐसा लिखाता हूँ माजकल अमीरों के बच्चों को गरीबी के एकफ़ाब दिखाता हूँ क्योंकि जो अमीरों के बच्चे हैं वो ये बच्च्पन नहीं देख पाई जो हमने गरीबी में देखा है कर जब अंगन बाड़ी के पतिले से खील खीचड़ी बठती थी तब पेड़ों की छाओं में मेरी सारी दोपैर कटती थी अगर चड़ गया भुखार तो पापा पारले जी खिलाता था ना होते थे कभी बिमार ना खासी जुखा माता था और ना पैसे गाड़ी हमारे पास दुआउं से जिंदगी पलती थी मा के हाथ से रगड़ी मिर्चों में क्या लज़क मिलती थी सतूत बरबंटे निमोली पींच अने को फल खाते थे पेट दर्द का बहाना बना कर कई बार सकूल में आते थे बातो बातों में माटी के चुले की रोटी सब को खिलाता हूं मासकल अमीरों के बच्चों को गरीबी के ख्वाब दिखाता हूं और दादा दादी से हमने इतिहास का बड़ा भंडार पाया था करजे में कैसे जीते हैं ये पापा ने सिखाया था वहीं खाट थी भैस थी थोड़ी दूर एक चुला होता था नहाते थे जी भर के मैदान खुला होता था अच्छी मित्तरता थी कुटों से बड़ा ही लगाओ था व्यापार था कुड़े कच्रे का धेर जहां अपना पंथा चाओ था एक फोज थी यारे प्यारों की बड़ी टोली होती थी खेलते थे जी भर के ना कोई रोली होती थी बनके देखो गरीब मज़ा आएगा ऐसी घूटी उन्हें पिलाता हूं माजकल अमीरों के बच्चों को गरीबी के ख्वाब दिखाता हूं बारिस में नजाने कितनी किस्तियां तिरा के छोड़ते थे एक कौपी के कागस को हम जहाज में मोडते थे बांद कर सीख काट कर लिफाफे को हम भी पतंग उड़ाते थे कुटे से मोर को मोर से साप को अने को बार्च उड़ाते थे गदे खचर के पीट पे सवारी का बड़ा आनन्द मिलता था ये चीज अमीरों में कहा मिलेंगी दिखा के लाओंगा एक दिन ये सोरग तो मैं ऐसी बातों से मनाता हूँ माजकल अमीरों के बच्चों को गरीबी के ख्वाब दिखाता हूँ डालकर उंगली में पैन मास्टर बेरहमी से भीजते थे भुलाकर सारा दर्द रात को ट्रैक्टर से गन्ने खीशते थे बच्चों की तरह पालते फसल रात खलीहानों में बैठते थे कव्वा सूंड ना ले जाए नहरे में खटोला डालकर लेटते थे बनाकर गोबर की ढाल होली की चोटी तक बगाते थे जल्दी साधी हो जाएगी साथ साथ चकर उसके भी लगाते थे अब चाचा की बनियान भाई की पेंट और खुद की दो जोड़ी थी हिसे के मखाने हम खाते क्योंकि नानी हमारी बोड़ी थी गरीब सब के राजा थे हैं और रहेंगे ऐसे बीज में भी जाता हूँ आजकल अमीरों के बच्चों को गरीबी के खुआप दिखाता हूँ और तोते के पंक से विद्धा आएगी उन्हें किताब में रख लेते थे तूटते ही दांत गोबर में लपेट कर चट पे फैंक देते थे नहीं सरमाई कभी भी हक के लिए बहुत लड़कियां भी पीटी थी जितनी तुम्हारी आवाज है उससे ज़्यादा कहीं हमारी सीटी थी जो बेच के काफी बरफ खाते उनसे कई बार तोल खोली थी ना रंग था ना गुलाल था कीचड की सब की होली थी आते जाते लगते रहते कांटे हमारे पाउं में होते थे हम बहादूर क्योंकि रहते थे हम गाउं में संजीत मिलुआंगा सभी से चलो रेधा गाड़ी ले आता हूं मैं आजकल अमीरों के बच्चों को गरीबी के ख्वाब दिखाता हूं तो अगर आप भी उन बच्चों के साथ अपना बस्पन डिस्कस करते हैं तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं आपके बस्पन के एक ए घटना कमेंट करें नमस्कार